गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स जैसे कि हम लोग पढ़ रहे हैं फोटो phosphorylation इसके पहले के लेक्चर में आज हम जहाँ तक पढ़ा था उसके आगे बढ़ेंगे। है ना, इसके पहले के लेक्चर में हम लोग पढ़ चुके थे photo system first photo system second जैसे कि थैलेकॉइड की मेम्ब्रेन को इनलार्ज करके बताया गया है कि पर्टिकुलर मेम्ब्रेन के अंदर क्या क्या प्रेजेंट होता है। तो इसमें पाँच प्रकार के सुपर मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं, जिसमें हमने देखा था photo system first photo system second and light harvesting complex. आज हम देखेंगे सी एफ़ पार्टिकल्स और cytochrome B six F complex. इसमें जो साइटोक्रोम पार्टिकल्स प्रेजेंट है, ये साइटोक्रोम साइटोक्रोम पार्टिकल्स के जो पहले हमारा प्रेजेंट है, हमारा सी एफ़ पार्टिकल्स, जिसे हम कम्पलिंग फैक्टर कहते हैं। ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ऑक्सीसोम्स होते हैं, इनका काम क्या होता है, एटीपी की सिंथेसिस करना होता है। ये एटीपी सिंथेसिस या फिर ये जो एंजाइम होते हैं जिनका नाम होता है एटीपी सिंथेटेस एंजाइम, जो एटीपी को सिंथेसिस करते हैं। और इसकी जो एक रिएक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है, एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट किसका फॉर्मेशन करते हैं, एटीपी का फॉर्मेशन करते हैं। इसके अलावा इसमें साइटोक्रोम बी सिक्स एफ ये इलेक्ट्रॉन ये पाए जाते हैं, ये इलेक्ट्रॉन के ट्रांसपोर्ट में मदद करते हैं। फोटो सिस्टम फर्स्ट और photo system second. Photo system second की एक खासियत है कि जो फोटो सिस्टम सेकेंड है के पास वाटर मॉलिक्यूल को ये आसानी से क्या कर सकता है, तोड़ सकता है। ठीक है, इसे एच टू ओ इसे तोड़ेगा तो क्या बनेगा, टू प्लस ओ। ठीक है, इसके अलावा जो फोटो सिस्टम फर्स्ट है इसके पास एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है N A D P reductase enzyme, जिसका इस्तेमाल करके ही ये क्या करता है, एटीपी और रिडक्टेस एंजाइम जो कि N A D P H plus H plus का फॉर्मेशन करता है। ये तो थे हमारे थाइलाकॉइड में प्रेजेंट जो माइक्रो मॉलिक्यूल्स है वो। जैसे कि रिएक्शन दिए है वॉल एंड नील ने कि लाइट रिएक्शन के बारे में बताया कि वाइट वाइट जो लाइट रिएक्शन में बताया गया है कि ऑक्सीजन इन्वॉल्व रहती है और इसका जो सोर्स है, ऑक्सीजन का सोर्स है, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, बल्कि क्या बताया उन्होंने, वाटर है। जैसे आप रिएक्शन में देख रहे हो six C O two plus six H two O is equal to क्या बना है, six six C six H twelve O six plus six O two. तो उनका बोलना है कि जो हमारा सिक्स एच टू ओ है, है ना, इसी से क्या बना है हमारा ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स बना है। ठीक है, जो ऑक्सीजन रिलीज होती है तो जो ऑक्सीजन बना है वो किससे मिलकर बना हुआ है, एच टू ओ से मिलकर बना हुआ। उनका कहना ये था।
जैसे आप रिएक्शन में देख सकते हो, इस रिएक्शन में six C O two plus twelve H two O is equal to क्या बना? C six H twelve O six plus six O two plus six H two O. तो इस प्रकार एच टू ओ से ही क्या बनता है? हमारा ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स बनता है जो एटमॉस्फेयर में रिलीज होता है। जैसे कि आप रिएक्शन देख रहे हो, N A D P plus two H plus plus two electron से क्या बना? N A D P H plus H plus, मतलब जो लाइट रिएक्शन में जो एसिमिलेटरी पावर बनती है N A D P H plus H plus, तो कैसा बनेगा? तो उसको बन, बनाने के लिए किसी ज़रूरत पड़ती है हमें हाइड्रोजन मॉलिक्यूल की और दो इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल की। ये हाइड्रोजन मॉलिक्यूल और दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत पड़ती है, तभी क्या होगा, लाइट रिएक्शन कंप्लीट होगी। तो ये कहाँ से आएंगे? तो ये आते हैं हमारे वाटर मॉलिक्यूल से। देखिए वाटर का फोटोलाइसिस हुआ फोटोसिस्टम सेकंड में, क्योंकि फोटोसिस्टम सेकंड में ही वाटर का मॉलिक्यूल टूटता है। तो वाटर का मॉलिक्यूल टूटेगा तो क्या बना? टू एच प्लस दो इलेक्ट्रॉन प्लस ऑक्सीजन। तो यहाँ से किसका फॉर्म है, ये हेल्प करता है एज अ एसिमिलेटरी पावर बनाने के लिए, ठीक है। लेकिन हेल्प कौन करता है? फोटोसिस्टम सेकंड। इसके अलावा हम टू एच टू ओ से रिएक्शन करेंगे तो four electron plus four hydrogen plus oxygen two oxygen, मतलब ऑक्सीजन क्या हो जाएगी, एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाएंगी, ठीक है। तो मतलब ये इससे सिद्ध हो जाता है कि एच टू ओ से ही क्या बनता है, ऑक्सीजन बनता है, और वही ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में क्या हो जाती है, रिलीज हो जाती है, जिसका यूज़ कौन करता है, हम करते हैं। के बारे में पढ़ रहे हैं तो लाइट रिएक्शन दो तरीके से होती है, जैसे हमने देखा, एक होता है हमारा साइक्लिक और एक होता है नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन, ठीक है। तो देखिए जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है, जब किसी एटम को बहुत ज़्यादा एनर्जी देते हैं, जैसे कि एटम बना हुआ है, है ना, और यहाँ से लाइट आ रही है, ठीक है, तो उसे इलेक्ट्रॉन क्या हो जाते हैं, एक्साइटेड स्टेट में आ चले जाते हैं। जब ज़्यादा एनर्जी देते हैं तो इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, बाहर निकल आते हैं। तो जब ये इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी को लूज़ कर देते हैं तो वापस अपने घर में आ जाते हैं। जैसे यहाँ से देखिए ये लाइट है, लाइट को एब्जॉर्ब किया इस एटम ने, यहाँ से ये इसमें से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, ये एक्साइटेड स्टेट में आ जाएंगे। Then excited state में आने के पश्चात इसमें से कुछ इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी वो क्या हो जाएगी, लॉस हो जाएगी। लॉस होने के बाद वापस ये कहाँ पे आ जाएंगे, अपने घर में आ जाएंगे।
ठीक है, तो क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल भी ऐसे ही होते हैं। ठीक है, क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल भी ऐसे ही होते हैं। जब उसमें लाइट इंटर करता है, मान लीजिए क्लोरोफिल का मॉलिक्यूल है, इसमें लाइट ने इंटर किया तो जो क्लोरोफिल के मॉलिक्यूल्स कैसे हो गए, एक्साइटेड स्टेट में आ गए। ठीक है, तो एक्साइटेड स्टेट में आ जाएँगे तो कुछ एनर्जी को क्या करेंगे, लॉस करेंगे। तो ये एक्साइटेड स्टेट में आ चुके हैं। Then क्या करेंगे, कुछ एनर्जी को लॉस करेंगे, तो इससे कुछ एनर्जी क्या हो जाएँगी, इसकी एनर्जी लॉस हो जाएगी। जैसे एनर्जी लॉस हो जाएँगी तो वापस ये कहाँ पे आ जाएँगे, वापस उस क्लोरोफिल मॉलिक्यूल के पास आ जाएँगे। तो क्या होगा, एनर्जी लॉस कर देने से क्या होगा, वापस अपनी ग्राउंड स्टेट में आ जाएँगे। तो इस प्रकार क्या होगा, इलेक्ट्रॉन एनर्जी जैसी लॉस होती है, लॉस हुई तो जो लॉस एनर्जी है उसी से क्या बनता है, एसिमिलेटरी पावर बनता है और फूड बनता है, और इस प्रकार साइकिल चलते रहता है। ठीक है, इस प्रकार क्या होता है, जो क्लोरोफिल मॉलिक्यूल है, है ना, उसमें जैसे ही इलेक्ट्रॉन आते हैं, जैसी एनर्जी आएगी तो उसमें से इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड होकर कहाँ चले जाएँगे, दूसरे एक्सेप्टर के पास चले जाएँगे। Then उससे एसिमिलेटरी पावर बनेगा और फूड बनेगा और एटीपी बनेगा। और फिर वापस जैसी एनर्जी लॉस हो जाएगी फिर से वो जो इलेक्ट्रॉन है कहाँ पे आ जाएँगे, हमारी लेस एनर्जी के साथ किसके पास आएँगे, क्लोरोफिल मॉलिक्यूल के पास एंटर करते जाएँगे। तो इस प्रकार ये साइकिल चलते रहेगा। तो दो प्रकार के साइकिल होते हैं, एक साइक्लिक और नॉन साइक्लिक। तो हम इसके आगे के लेक्चर में देखेंगे cyclic and non cyclic photophosphorylation. तो अभी तक हमने क्या देखा कि पर्टिकुलर जो फोटो सिस्टम है, फोटो सिस्टम जो चल रहा है, फोटो सिस्टम फर्स्ट और फोटो सिस्टम सेकेंड, तो फोटो सिस्टम फर्स्ट और फोटो सिस्टम सेकेंड में हमने देखा कि पर्टिकुलर थैलेकॉइड में फोटो सिस्टम फर्स्ट और फोटो सिस्टम सेकेंड कहाँ पाया जाता है, उनका क्या क्या वर्क होता है। इसके अलावा जो थैलेकॉइड है उसमें कौन कौन से सुपर मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं और उनका वर्क क्या क्या है। ठीक है, इसके नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे हम लोग कि जो cyclic and non cyclic photophosphorylation होता है वो पर्टिकुलर कैसे कंप्लीट होता है, है ना। क्योंकि जो साइक्लिक और जो नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन है, जो जैसे कि हम पढ़ रहे हैं लाइट रिएक्शन, तो लाइट रिएक्शन हम देखेंगे इसके आगे के लेक्चर में कि photosystem first and photosystem second में cyclic and non cyclic photophosphorylation कैसा होता है। फोटोफॉस्फोराइलेशन मतलब होता है प्रोडक्शन ऑफ एटीपी, वो कहलाता है फोटोफॉस्फोराइलेशन।